नमस्ते भैया, नमस्ते, मैं हूँ VIRAJ DIXIT। आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल का आइकन भी ऑन कर लीजिए। हम आगे एक वीडियो आने वाला है अभी चैनल पे एक अच्छा वाला, जिसमें आपको पता चलेगा कौन सा जो बॉलर है वो रन देगा, कौन सा बॉलर चोर बॉलर रहेगा, कौन सा बॉलर जेन्युइन रहेगा, अच्छा रहेगा। बैट्समैन के ऊपर भी सेम वीडियो बनेगा, तो सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, बेल का आइकन भी ऑन कर लेना। जैसे ही मुझे टाइम मिलता है आके मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा यहाँ पे, ठीक है। वीडियो अच्छे से बन बना के एडिट करके उसको अपलोड कर दूंगा। आगे मैं बात करता हूँ टेलीग्राम चैनल आपको क्यों ज्वाइन करना है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा ब्लू कलर का। आपको टेलीग्राम चैनल इसलिए ज्वाइन करना है, हम कभी-कभी उस पर सेशंस फ्री देते हैं या मैच अपडेट की जो हिंट होती है वो देते हैं। कुछ भी अगर हमें देना हो तो टेलीग्राम चैनल पे देते हैं, तो ज़रूरी है आपका टेलीग्राम चैनल में एक्टिव रहना, ठीक है। तो जल्दी से जाइए, चैनल में एडेड रहिए। आगे मैं बताता हूँ आपको, जैसे कल की जो मैच थी आरसीबी हैदराबाद की, हैदराबाद की टीम देख के पूरे जो टेलीग्राम के लोग हैं या पूरे मार्केट में कहीं पर भी लोग हैं जो टेलीग्राम पे हो ना हो, जो पर्सनल बेट भी अपनी तरफ से करते हैं किसी की एडवाइस ना लेके, वो भी हैदराबाद पे बैठे थे, क्योंकि कुछ सिचुएशन ही ऐसी बना दी थी मैच वालों ने। जैसे कि आरसीबी की टीम अगर देखो तो पार्थिव पटेल नहीं था उसमें, बैटिंग अगर लाइनअप की आप बात करो तो इतने कुछ खास थे नहीं, मतलब कि जो कि अच्छे से खड़े होकर रन बनाना जानते हो। एक ओपनिंग का नया प्लेयर था, सबको लगा कि ये विकेट ले लेगा, ज़्यादा रन नहीं बनेंगे, और यहाँ से तो क्या है वार्नर और बेयर्स तो हर तरह के मैच जिता देते हैं, ठीक है। तो जैसे कि हमने टेलीग्राम चैनल पे अपडेट दी थी कि यहाँ पर सेकंड फिक्सिंग के काफ़ी हाई चांसेस है, तो जो भी भाई लोग कोई भी टीम पर हो अपना लॉस कट तो ज़रूर रखिएगा, और हो सके तो बुक सेट अगर कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। जैसे ही हमने अपडेट देना चालू करी थी टेलीग्राम चैनल पे, आपने देखा होगा कि back to back back to back wicket आना चालू हो गए, चहल पहल हो गया, मतलब कि चहल ने जलवा दिखा दिया और विकेट लेना स्टार्ट कर दिए, और देखते ही देखते पूरी टीम जो है सनराइजर्स हैदराबाद की ऑल आउट हो गई, ठीक है। तो इसे आप अपडेट समझिए, इसे आप कुछ रिपोर्ट समझिए, इसे आप मेरी कुछ प्रेडिक्शन समझिए, मेरा एक्सपीरियंस समझिए, जो समझना है आपको समझिए, लेकिन मेरा काम है आपको समझाना, मेरा काम है आपको मतलब कि ये देना कि आगे क्या होने वाला है। जितना मैं आपके साथ मतलब दे सकता हूँ मेरी ओर से मैं देता रहूँगा आपको नॉलेज भी, मेरी जो भी एक्सपीरियंस है वो भी, तो ठीक है। तो ये अपडेट हमने टेलीग्राम चैनल पर दी थी, लगभग लगभग नब्बे पैसे सनराइजर्स हैदराबाद से मेरे ख्याल से, उसके बाद साठ पैसे भी आया था, और वहाँ से फिर सीधा जो है वो आरसीबी बीस पैसे मिल गया, और वहाँ से जो है वो डब्बा ही बंद हो गया, ठीक है। तो अगर किसी ने वो सेकंड फिक्सिंग वाला देख के कमाया होगा तो उसको भी कॉन्ग्रेचुलेशन है। बाकी लोगों ने, कुछ लोगों ने मुझे एसएमएस की है टेलीग्राम चैनल पे पर्सनल पे कि भाई thank you, आपने जो ये बता दिया, हम ये हैदराबाद पे थे लेकिन हमने जो है एटलीस्ट हमारा लॉस तो काट लिया था, रिस्क नहीं रखा था। हैदराबाद अगर हार भी जाती तो हमारा कोई नुकसान नहीं हुआ है। तो कुछ ऐसे बंदे हैं जो कि जेन्युइन है और मैं उनके लिए ही यहाँ पर आता हूँ, ठीक है। तो आगे बात करते हैं वीडियो में टीम की वीकनेसेस की, जैसे मैंने कल आपको सब मेरे ओर से बता दिया था।
तो आज हम जो है बात करने वाले हैं मैच नंबर चार की, राजस्थान रॉयल्स और चेन्नई सुपर किंग्स में ये मैच होने जा रहा है। तो सबसे पहले मैं आपको ले चलता हूँ ये जो राजस्थान की टीम है इनसे आपको रूबरू करवाता हूँ। तो इनमें जो बिग प्लेयर दिखाई देते हैं वो है स्टीव स्मिथ और रॉबिन उथप्पा, ठीक है। स्मिथ में मेरे ख्याल से कोई ये टी ट्वेंटी के बहुत अच्छे प्लेयर मैं इनको नहीं मानता हूँ, कोई बहुत अच्छे खिलाड़ी नहीं है टी ट्वेंटी मैच के लिए, लेकिन फिर भी कई मैचें इन्होंने ऐसे जितवाए हैं कि एम वक्त पर आकर पार्टनरशिप जोड़कर स्मिथ ने कई मैच ले गए हैं। आगे मैं बता दूँ, जायसवाल है ओपनिंग करते हुए नज़र आएंगे, डेविड मिलर रहेंगे साथ ही साथ और संजू सैमसन रहेंगे विकेट कीपिंग में। तो Sanju Samson, David Miller, Robin Uthappa और स्टीव स्मिथ ये बैकबोन रहेंगे इस टीम के, यानी कि पूरा जो भार है बैटिंग का वो इन पे रहेगा। टॉम कुरान को आपको देख आपने देख लिया होगा इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया की जो सीरीज़ थी उसमें काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है इन्होंने, टॉम कुरान ने। और मेरे ख्याल से उसके पहले वाले मैचेस में भी थे ये, मुझे अभी याद नहीं क्या टीम थी, ठीक है। आगे बात करते हैं यहाँ पर जोफ्रा आर्चर की और जयदेव उनदकट की। तो बॉलिंग सेक्शन की अगर बात करें तो बॉलिंग सेक्शन भी काफ़ी स्टेबल नज़र आता है और वरुण एरॉन और अंकित राजपूत में से ये किसी एक को लेंगे। मेरे जो पर्सनल चॉइस है वो मेरी ये है कि वरुण एरॉन के लिए, ठीक है। तो इनकी जो टीम बन जाएगी, अगर बैटिंग की अगर बात करें तो चार बैट्समैन काफ़ी तगड़े हैं, इनमें से अगर कोई दो भी अच्छे खेल जाते हैं, यानी कि तीस चालीस रन अगर बना लेते हैं ये दोनों में से कोई, मतलब कि चार में से कोई भी दो बैट्समैन, तो काफ़ी तगड़ा स्कोर ये मतलब कि खड़ा कर सकते हैं, या तो अगर चेसिंग पे है तो ये तगड़ा स्कोर चेस भी करने के लायक टीम है, ठीक है। Robin Uthappa, Steve Smith, David Miller, Sanju Samson. इसके बाद <clears throat> रियान पराग है, जोफ्रा आर्चर है बॉलिंग में, जो कि एक उम्दा बॉलर है। आपने देखा ही होगा कि <clears throat> और जो सीरीज़ हुई थी अभी इनमें जो परफॉर्मेंस रही थी इस प्लेयर की, जोफ्रा आर्चर की, वो भी काफ़ी अच्छी थी। तो ओवरऑल अगर मैं बात करूँ यहाँ पर तो ओपनिंग सेक्शन जो है, ओपनिंग सेक्शन कुछ बहुत बड़ा मतलब कि हिटिंग मुझे दिखाई नहीं देती कि बहुत हार्ड हिटिंग होगी। हाँ, लेकिन ये हो सकता है कि थोड़ा वो टिक कर संभल कर विकेट ना दे तो काफ़ी अच्छे स्कोर कर सकते हैं। बॉलिंग की बात करूँ तो बॉलिंग मेरे ख्याल से जो है, जो अपोजिशन वालों की बॉलिंग है, यानी दूसरी टीम की जो भी बॉलिंग है, चेन्नई की या मुंबई की या कोई और भी टीम की, तो उनके कंपेयर में इनकी बॉलिंग थोड़ी वीक नज़र आती है। इतनी भी कोई ये टफ बॉलिंग नहीं है दूसरों के कंपेयर में, ठीक है। बाकी अगर इस टीम की बात करें तो स्टेबल टीम हमें दिखाई देती है। बाकी ऑन द पेपर की बात है ये, ऑन द फील्ड क्या होता है ये हमें मैच में पता चलेगा। आगे अगर मैं आपको ले चलूँ चेन्नई की टीम की तरफ तो सेम टीम खिलाएंगे ये।
Murali Vijay, Shane Watson, du Plessis, Ambati Rayudu, ये चार बैट्समैन काफ़ी तगड़े हैं। अगर ये भी आउट हो जाते हैं तो उनकी बैटिंग लाइनअप में आप गहराई देख लीजिएगा। केदार जाधव भी है, धोनी भी है, जडेजा भी काफ़ी अच्छी खासी बैटिंग कर लेते हैं और सैम करन भी बैटिंग कर लेते हैं। तो अगर आप देखोगे तो छः नंबर सात नंबर तक इनकी अच्छी खासी बल्लेबाजी है, यानी कि अगर टारगेट चेस करना हो तो ये अच्छे से कर सकते हैं। जैसे कि अगर पिछले मैच में देखा होगा मुंबई और चेन्नई के पहले विकेट चले गए, लेकिन इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा, टारगेट चेस कर लिया, ठीक है। बॉलिंग की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो पीयूष चावला है, पहले के के आर की तरफ से खेलते थे, अभी इस टीम में आ गए हैं। लुंगी एनगिडी है और दीपक चहर है, ठीक है। तो दीपक चहर भी काफ़ी अच्छे बॉलर है और सैम करन आपने मतलब कि देखा होगा मुंबई और चेन्नई का जो मैच हुआ था उनमें मेरे ख्याल से पहले ही गेंद पे इन्होंने विकेट चटका दी थी, ठीक है। स ये टीम की अगर बात करूँ चेन्नई की तो ये एक ऐसी टीम है कि आ, मतलब आप इसको कुछ प्रेडिक्ट नहीं कर पाओगे कि ये जीतेगी नहीं जीतेगी, कहाँ से जीतेगी। अगर सामने वाली टीम बीस पैसे भी चल रही है तो वहाँ से भी ये दम रखती है कि बीस पैसे से सीधा ये मैच उड़ा ले जाए। और हो सकता है किसी मैच में कि चेन्नई बीस तीस पैसे फेवरेट चल रही है और वहाँ से वो हार जाए, ठीक है। तो ये एक मेन बात मैंने बता दी चेन्नई सुपर किंग्स की। तो विनर की अगर हम बात करते हैं इस वीडियो में तो nine five plus nine WhatsApp का नंबर बता दे रहा हूँ, plus nine one nine five one eight three zero five three seven two, plus nine one India का है इसलिए मैं बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग बाहर से भी एसएमएस करते हैं इंडिया के बाहर से, तो उनको जो नंबर सेव करना है तो वो ऐसे सेव कर सकते हैं। प्लस नाइन वन लगाना ज़रूरी है, plus nine one nine five one eight three zero five three seven two ये व्हाट्सअप का नंबर है। चार्जेस काफ़ी लो है, आप एक बार आइए, कांटेक्ट करिए और मैच लीजिए और फिर आपको रिज़ल्ट दिखेगा, ठीक है। तो चलो चलता हूँ, इस वीडियो में बस इतना ही, गुड बाय।